Hello, दोस्तों, नमस्ते, मैं अपनी चानल पे आप सब का सुआगत करते हूं दोस्तों हस्ते रहे इहे हैं, मुश्कूरा आते रहें, मुश्कूराआते रहे हैं, पॉजिटिव रहें, सुचिए पॉजिटीव रहेंगे, सफलतावस मिलेगी आप सब के चेहरे पे मुस्क्राहट हो आप सब स्वस्थ और मस्थ हो दियर आज को जो वीडियो है जो आपके लव लाइफ और आपके पार्टनर की करेंट इनर्जी पर है तो दियर यह 11-11 पूटल आपके लव लाइफ में और इस वक्त आपके पार्टनर की इनर्जी क्या है इस पर ये वीडियो बन रही है ठीक है क्या changes आ रहे हैं आपके love life में और आपके partner की current energy ठीक है यानि कि present में आपके partner आपको लेकर क्या सोच रहे हैं और आने वाले time में आपके love life में क्या changes आ रहे हैं ये 11-11 portal आपके love life में क्या change लेकर आ रहा है तो यह collective reading एडियर ठीक है, यह all sign के लिए है, male, female, married and married सब के लिए है और यह सारे sign के, यह collective reading है, यह present reading नहीं है, ठीक है जिसको present reading मुझसे करवानी हो, session लेना हो, तो मेरे email ID पे contact करे मेरे email ID के charge होते है, जो कि मेरे email ID description box में होते है direct आप मेरे email ID पे भी कोई सवाल, आप question पूछ सकते हो, ठीक है तो dear, चलिए positive होकर सुनिए, जितने sign, मुझे कुछ sign मुझे strong दिख रहा है मैं sign भी बता देती हूँ, ठीक है, हो सकता है, यह sign आपके या पिर आपके partner के हो, ठीक है यह sign मुझे strong दिख रहा है, ठीक है, तो dear, मैं यहाँ देखने वाड़ी हूँ, कि आपके partner की current energy क्या है और आपका love life में क्या होने वाला, क्या changes आ रहा है, ठीक है यह 11-11 portal, आपके love life में changes ला रहा है, ठीक है लेकिन मैं जो यहाँ देख रहे हूँ, अभी current energy में देखा जाए, तो आपके partner अभी खुस बिल्कुल नहीं है बहुत उतार चड़ाओ आपके partner के life में हो रहा है, ठीक है लेकिन मैं देख रहे हूँ, आपके अपने life में पे कुछ उतार चड़ाओ हो रहा है जैसे की career, challenge आ रहा है, किसी को finance की problem, किसी की job पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम साते हुए दिखाई दे रहे है और कहीं न कहीं और अपने partner को लेकर आप ज़्यादा थोड़ा सोच रहे हो, stuck हो ये आप मेरे viewers की energy है, एक अकेला पन, एक जिन्दगी से हारा हुआ है इंसान, ऐसा आपको महसूस हो रहा है मतलब balance नहीं कर पाड़े हो, लेकिन आप कोशिस कर रहे हो, ठीक है, आपकी growth मैं देख पाड़े हो आने वाले time में आपकी growth होती हुई दिखाई दरी है, लेकिन यहाँ जो आप अपने आपको unbalance कर रहे हो, नहीं इसको हर वक्त आपको यहाँ positive रहना, क्योंकि मैं देख रहे हैं कि आप stuck भी हो, ठीक हो, balance करने की कोशिस कर रहे हैं, फिर भी अकेला पन क्योंकि कही न कहीं चारो दिशा से आपको जैसे रगड़ा है मेरे उपर बहुत challenge आ रहे हैं, अब कैसे मैं क्या करूँ, यह मेरे viewers के energy, career में भी कुछ problems आ रहे हैं, कुछ के finance की भी हैं, लेकिन यह आने वाले time में, आने वाले आपके time में changes दिख रहे हैं, ठीक हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पर जो दिख रहे हैं, क्योंकि आप healing process से गुजर रहे हैं, तो थोरा सा उतार चड़ाओं में देख रहे हूं, लेकिन आप सही दिशा, सही track पर जा रहे हैं, तो आपके लिए बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, good news मिलने वाला ऐसे भी energy है, ठीक हैं, आने लव लाइब को अच्छा करना चाहते हो, new beginning करना चाहते हो अपने partner के साथ, लेकिन चाह कर भी आप से वो नहीं हो रहा है, नहीं आपके partner आप से commitment दे रहे हैं, ना आपके तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है, on off से आप लोग इस situation से कही न कहीं आप disturbed हो जाते हो, कुछ लोग तो ले future में आपके तरफ good news भी मिलता दिका, good news कुछ भी हो सकता है, partner हो सकते है, job अच्छा हो सकते हैं, क्योंकि आप लोग के job पर भी problem सार है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है, आपके खिलाब कही साजिस रशना, job से निकालने की कोशिस करना, finance की problem होना, आपके खिलाब साजी से चलना, यह कुछ टाइम की है, लेकिन यहाँ पर अभी आपके ब्लॉक के चारों तरफ से हैं, बाबू, प्रिजेंट में, future आने वाले टाइम में आपके लिए कुछ अच्छा हो रहा है, यह सिर्फ अच्छे के लिए हो रहा है, आपके तरक्की के लिए हो रहा है, आपके करियर में जो भी प्रॉब्लम सा रहे थे, इस वज़े से आपको भी ब्लॉकेज है, लेकिन आने वाले टाइम में आपकी ग्रोथ में देख पा रहे हो, लेकिन यहाँ में मार बार बोलूँगी, हर वक्त उसके लिए आपको पॉजेटिव रहना है, ब्लॉकेज अभ से रहे हो, ब्लॉकेज प्रॉब्लम और सोंस समझकर कदम उठाना है, कही भी आप से बहस जगड़े हो सकते हैं, चाहे किसी सो, जहां जौब करते हो, बिजनेस करते हो, या पिर कही भी आप घर में हो, तो थोरा सा चिर्चीड़ापन गुसापन से कही आप से जगड़े भी भी हो सकते हैं ठीक है इसलिए आप लोग balance में रहो प्रेजन्ट में आपके partner को देखा जाए तो आपके partner action लेना चाहते हैं लेकिन लेते हुए दिखाएं अभी नहीं दे रहे हैं क्योंकि आप healing process से गुजर रहा हो आने वाले सब टाइम में आप लिए गुड नीज है, करियर, फाइनांस, पार्टनर, सब कुछ आपको मिलता हुआ नजर आ है, लेकिन मैं यहाँ बोलूगी, ब्लॉकेज है, और यहाँ पे आपको पेसेंस रखना है, ठीक है, प्रजेंट में जैसे जैसे आप पेसेंस तो यह सीड़ी है, step by step आप आगे बढ़ते जाओगे, क्योंकि आपकी हर तरह से ग्रोथ दिख रहे हैं, लेकिन मेरे कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हैं, कुछ नया निव विगनिंग करना चाहते हैं, अपने करियर को लेकर, कुछ काम स्टार्ट करना चाहते हैं, या प तुम्हारे लिए बहुत कुछ बड़ा सोच रखा है, लेकिन वहाँ पहुंशने के लिए कुछ चैलेंज आ रहे हैं, उसको आप स्विकार करो और आगे बढ़ो, ठीक है, जो भी आसपास निगेटिविटी है, उसको लेटको करो, पॉजेटिव रहो, क्योंकि इस वक्त आ आपके लिए मैसेज आ रहा है, आपके पार्टनर तरब, आपके पार्टनर की और से भी, और आपको उनकी भी एनरजी मिल रही है, और आपकी ग्रोथ भी हो रही है, बस आपको स्टक नहीं रहना है, पीस में रहना है, उस मैसेज को कैच करना, कि मेरे लिए क्या मैसेज आ है नंबर्स दिखते है कोई मैसेज आता उसको सर्ज कीजिए उसको जानिए ठीक है क्योंकि अगर आप सही दिशा जा रहे जा रहे हैं क्योंकि आपकी एनरजी मुझे आने वाले टाइम है positive लग रही है क्योंकि यहाँ पर देख रही हूँ success है success आ रहा है आपकी growth होड़ी है कोई spiritual journey में ही कुछ खास करने वाले हैं ठीक है उसका आप planning कर रहे हो ठीक है आप partner को manifest कर रहे हो लेकिन कहीं न कहीं मैं देख रही हूँ कि आप आगे बढ़ने के लिए भी सोच रहे हो क्योंकि आप अब समझ रहे हो कि हमारा goals भी बहुत जरूरी है यह आप focus कर रहे हैं लेकिन रह रहे कर जैसी आपकी energy है तो वैसे आपके partner की energy है क्योंकि आपके present में देखा जाए है तो आपके partner अभी भी खुस नहीं है स्टक है हर्मिट मून में है हैंड मैं है और वो रो भी रहे हैं क्यों क्योंकि आप balance में नहीं हो आप स्टक हो आपका heart chakra block है आपका throat chakra block है ठीक है heart chakra throat chakra block है मैं सुबा में भी यह वीडियो में डाला था बहुत लोगो यह circle chakra मैंने सुबा बोला heart chakra और throat chakra block है इसलिए heart chakra block है तो आपके relationship में कोई भी growth नहीं देख पाड़ी हो क्योंकि अभी आपकी growth शुरू हो गई है यानि कि आने वाले time में आपकी growth में देख रही हो आपके तरफ good news बर रहा है लेकिन उस good news के पास आपको बरना है इस बीच आपको ब्लॉके जाएंगे हो सकता है किसी से बहस हो जगड़े हो जॉब पे कोई problems आए कहीं आपके साथ कोई गलत करे आपके खिलाफ साजिस रशे यहां मैं देख रही हूँ आपको समझना होगा कि यह जो भी हो रहा है मेरे अच्छे के लिए हो रहा है मेरी growth के लिए हो रहा है मैं यह आपके दिवाग में डाल देती हूँ बैटा क्योंकि अभी आपको देखना है कि यह मेरी growth के लिए हो रहा है बहुत परसान ही आ रही है मैं देख रहे हैं और यह भ्लॉके जा है लेकिन यह करमा भी है क्योंकि आपके partner action नहीं ले पार है ठीकर प्रजैंट में action नहीं ले पार हैं लेकिन अंदर ही अंदर वह घुट रहे हैं ठीक है planning करते हुए दिख रहे है रियूनियन करना है और आप आप चाह रहें को मुझे रीउनियन चाहिए कमिटमेंट चाहिए हीलिंग करते हुए दिखा दें मतलब आपके इनरीज हर तरह से मैं देख पारें लेकिन स्टक हो उसके बज़े से आपके पार्टनर भी अकेला पन फिल कर रहें और वह एकसर नहीं ले पारें क्योंकि अभी यह ब्लॉकेज उनको प्रॉब्लम क्रियेट कर रही है ठीक है क्योंकि आप बैलेंस में नहीं हो आप देखो गाइडियंस को फॉलो करो ठीक है इसमें आप अगर मैनिफेस्ट कर रहे हो कुछ भी कर रहे हो सबसे बड़ी बात आपके अंतर आत्मा में विश्वास जगा है बाबू जितनी मैं भी एनर्जी देख रहे हो आपके लिए बहुत अच्छा है ठीक है हर तर से यह अच्छा है लेकिन अभी प्रॉजेंट में देखा जाए तो ब्लॉकेज है प्रॉब्लम्स है चैलेंजेस है लेकिन आगे जाके आपके लिए पॉजेटिव ट्राइक है मत और सही दिशा जाना है आप अंदर से देखिए कि मुझे करना क्या है डिसीजन लिजिए कॉन्फिडेंस बराइए पेसेंस रखिए क्योंकि अभी की आने वाले इनर्जी मुझे आप लोग की अच्छी दिख रही है बैलेंस कर रहे है कुछ निव विगनिंग करना चाहते ह लेकिन सबसे बड़ी बात प्रजेंट में देखा जाए तो आप कोसिस कर रहे हो लेकिन लव लाइफ में आपकी सुरुआत ना होने से आप बहुत टेंसन में हो तो यहां पे आपके पार्टनर के लाइफ में बहुत सारे परशानिया है ठीक है क्योंकि यहां पी कोई ना को करता हुआ दिखी रहा है आपके पार्टनर और आपके खिलाप जो आप दोनों को अलग करना चाहता है ठीक है वह कमिंटमेंट देना चाहते हैं क्योंकि बहुत स्लो है अब स्लो है तो फ्यूचर जरूर आपके तरफ अच्छा क्योंकि अभी आपकी ग्रोथ होड़ी है स्ल लेकिन स्टक हैं परसान है ग्रोथ में देख रही हूं सबसे बड़ी बात बाबो कि पॉजेटिव ग्रोथ है मैं यह देख रही हूं आपके लब लाइप में कुछ एक मुझे लगणा बहुत जल्दी नहीं एक से दो मन्त में आपकी मुझे लग रहा है यह 1111 पोटल है तो मुझे लगा 1212 पोटल वन मंत में आप लोग की कुछ न कुछ गुद निउस मिलेगा लेकिन बैलेंस में रहना 1212 यानि अगले मंत में आपको 1212 में कुछ नया स्टार्ट कर सकते हो या पिर नया करोगे कुछ गुद निउस आपको एक मंत के अंदर मिलने वाला एक मंत के अ बट बाबू यहाँ पर मैं बहुत परजेंट पर आगर आपके पार्टनर के एनरजी निकालती हूँ तो आपके लाइप में ना होने से इस वक्त आपके पार्टनर बहुत टूटा हुआ फिल कर रहे हैं आपके लिए खास नंबर हो सकता है 12 11 8 9 7 3 1 यह सब खास नंबर आप लोगे लिए हो सकते हैं ठीक है वो बापस आना चाहते हैं प्रजेंट में देखा जाए तो आपके पार्टनर आपके लाइप में बापस आना चाहते हैं इस रिष्टे में सक्सेस चाहते हैं वो आप पर नजर रख रहे हैं कहीं न कहीं आप अपने आपको बंद रख रहे हो तो आपके पार्टनर आपकी ग्रोध देखकर आप पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं नजर रख रहे हैं लेकिन आज पास कोई ऐसी है निगेटिव करना है क्योंकि आपके खिलाब प्लानिंग भी चल रही है या जगड़े किसी से हो सकते हैं यह भी हो सक रहा है या फिर आपके जॉब पर प्रॉब्लम आड़ी है इसलिए आपके पार्टनर को कहीं न कहीं एक टूटा हुआ एनरजी फीलो रहा है कि जैसे वह तूट चुक रहे हैं लेकिन वह बहुत ही स्टक दिख रहे हैं क्योंकि बहुत लोग आप लोग को फिल कर रहे हैं एक्शन एक्शन सिर्फ उनके दिमान में एक्शन पास्ट में आप दोनों एक दूसरे को लेकर सोच रहे हो पास्ट में ऐसा हुआ वैसा हुआ ऐसा हुआ वैसा हुआ ऐ एइसा सोच रहा है आपके partner वो कभी बहुत हाई भई एक्षनल लेना है लेकिन यहां पे इक्षुद को न रोकते हैं इनके ego इनके blockage इनको रोकते हैं यह खुद को फिर रोकते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं आपकी जो ग्रोथ देख रही हूं, इस वज़े से हो सकता है, आपके पाटनर आपके तरफ बहुत जल्द बढ़ना चाहें, देखिए डियर, वो कॉल मैसेज कभी भी किसी समय भी कर सकते हैं, ऐसी एनरजी है, क्योंकि यह बहुत इस्टक है, कुछ एगो भी रोकता है, कभी बेचायनी आपके तरफ बढ़ने पर मजबूर भी कर रहा है, ऐसी एनरजी है, लेकिन यहां पर मैं देख रही है, आने वाले एक दो मन्त में आपकी ग्रोथ होती हूं, दीख रही हूं, क्योंकि 12-12 जो पोटल आएगा, उसमें मैं देख रही हैं, आप लोग का लाइप में बहुत सारे चिंज़ेस आ रहे हैं, यह एक मन्त में आप लोग के बहुत चेंज़ेस आंगे, लब लाइप बहुत अच्छा होगा, आपका करियॉर में कुछ अच्छा होगा, हो सकता कोई जोब मिले, या पिर आप बिल पाबर को बढ़ा ठीक है schools की बीना अधूरे नहीं रह सकते हो आप पूरे हो यह सोचो मैं आपको सोच मैं पूरा हूँ मैं पूरी हूँ relevant है, success मेरे life में है बहुत सारी खुची हैं मेरे life में है लेकिन ये मस्तों क्या करूज, कैसे करूज ये आप में बहुत जादा मैं देख रही हूं कैसे होगा, क्या होगा ये बहुत ज़्यादा energy मैं आप में देख पारे हूं लेकिन जिस हद तक आपके पार्टनर याद कर रहे हैं, प्यार मिस कर रहे हैं, यह बहुत ही अकेलापन है, उन्हें लगड़ा कि मैंने कुछ खो दिया, जो कि मैं अब नहीं पाऊंगा, ऐसी एनर्जी है, और यह एनर्जी और आपके एनर्जी यही दिखाता है, कि अब आप आगे ग्रोध क क्योंकि दिब्बे शक्ति हमेशा आपको मदद करी, आपके एन्सिस्टर है, यूनिवर्स है, आप उनके बच्चे हो, डिवानली गाइड़े हो, तो प्लीज इग्नोर ना करें, सोलमेट जाने, ट्यून जाने, आपके सक्सेस का ये, सक्सेस का हम क्या बोले, सक्सेस है, इस जो भी आपके खिलाब, जो भी साजी साजरा है, वो आपकी ब्लॉकेज निगेटिविटी है, बस आपको लेटगो करना है, और ये सोचे, ये मेरी ग्रोथ है, सक्सेस का, मुझे इस से आगए निकलना है, और आपके पार्टनर जिस हाल में है, क्योंकि आप अपनी जो एनर आपके पार्टनर की जो एनर्जी है, क्या चिंजे सार है, बस यही कि मैं देख रहूँ, वन मंत में आप लोगो के लाइफ में चिंजे सार है, अभी का बीन, भी ब्लॉकेज है बाबू, अपने करियर, अपने फाइनांस, जो निव विगनिंग चाहते हो, पार्टनर को ले ठीक है, अगर आप निव स्टार्ट करना चाहते हो, तो देखो कि क्या आप निव किसी काम को स्टार्ट करना चाहते हो, किसी के लिए नहीं है भी, अभी आप हिल नहीं हो, किसी के लिए आप सोच रहे हो, तो आने वाली वन मंत में आप लोगो का काम सुरू हो सकता है, वन बिक में वन बीट के अंदर हो सकता किसी की पार्टनर बात करें और फिर चूप हो जाएं कॉल मेस्ज किसी से मैं रिशीप कर सकते हो ठीक है तो यह थी आपके और आपके पार्टनर की एनर्जी और लब लाइफ में क्या आने वाला है 11-11 पोटल में क्या चेंजेस आ रहे हैं तो चेंजेस बहुत अच्छा है बस आपको बदलना है खुद को बदलना है इन्वास इंचस गौर को ग्रैटिटून देना है ठीक है गुसा जिद्दी को जो भी एनर्ज किजिए उसको लेटको किजिए और पॉजेटिव सुचिए ठीक है तो चलिए डियर अगर ये वीडियो अच्छी लगती है अगर ये मैच भी करती है आपके पार्टनर से तो बहुत अच्छी बात ही कि क्योंकि ये कलेक्टिव डिटिंग है अगर किसी टॉपिक पे आपको हीलिंग करवानी हो गायडेंस लेनी हो जया एनरजी चेक करानी हो खुद के चकारस लेना उख और सेशन लेना हो तो तो ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें वेल आइकन जरू देव आइडिये, तो God bless you, thank you